बन दोस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा शेर ले अगर आप लोग चाहें तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं दोस्तों रिलाइंस पाव लिबिटेट की बात की जाए तो यह है इलेक्रिक यूटिलिटी इंडस्ट्री से रिलेटेड है इसकी स्थापने 17 जनवरी 1995 को हुई थी आने की 28 साल पहले इसके जो फाउंडर ने वह दीरु भाई अंबानी जी है इसका हैड़क्वाटर नवी मुंबई में है इसके प्रोड़क्ट की बात की जाए इसके जो प्रोड़क्ट है वह है इलेक्रिकल पावर नैच्रल गैस इसके इसके प्रोड़क्ट की जाए तो तेरा सो से ज्यादा है इसमें काम करते हैं और दोस्तों जो अपने जो यह पावर यानि सप्लाइब करता है कि वह मुंबई में दोस्तों करता है 2017 में इसने जो ऑपरेशन है वह अडानी पावर को यानि सेल कर दिया था और इसका अभी अधर पार्ट यानि महाराष्ट गोगा और आंधिक देश में चल रहा है और यह 13 मीडियम और नाज साइज पावर प्रोजेक्ट डेवलप कर रह की है तो दोस्तों काफी बड़ी कंपनी काफी अच्छी कंपनी है और इसके जो ऑनर है अन्यल अमवानी जी उनके जो बड़े भाईय मुकेस अमवानी जी तो हो सकता दोस्तों के लाइंस इंडॉस्ट्री की तरफ से भी इसको आने वाले समय में कोई बहुत बड़ा अच्छी बड़ा है तो रिडर्यांस पावर में जब ड्लेवरी दो जर्ग में अर्मॉटल केंट हों जा जाए सेल बाइऑ और में में 30 प्रश्श्ट्र फिस गल्वãy सभीह तो आने वाले समय में कम्प्री जो आपने स्यार स्यार को बाय बग भी कर सकती है अच्छे प्रा बनाने का अच्छा मौका है क्योंकि अभी काफी सश्ते रेट पर भी मिल रहा है और आप लोग चाहिए तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि आने वाले समय में कोई बहुत बढ़ा दिज्ञेस में या फिर कोई बहुत बड़ी दिग्गत बिदेशी कंपनी आने वाले स में इसका काफी अच्छा रह सकता है आप लोग कुछ क्वांटिटी बाई कर सकते हैं अगर थोड़ा और नीचे जाता है तो वहां पर आप लोग थोड़ा और इसमें बाई कर सकते हैं तो यहां पर आप लोग चाहें तो अभी पोजिशन बना सकते हैं दोस्तो आप लोग चाहें तो रांस पावल इंप्रेट के सेज को कैस में बाई कीजिए इसके जो सेज की डिलिवरी है वो अपने टीमैट अकांट में ले लीजिए औ सब्सक्राइब करना सकते हैं और अच्छा मनाफ़ा कमा सकते हैं दोस्तों अगर आप अभी मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं बहुत ही जड़ एक नए सेयर का वीडियो लेकर आँगा जो कि आप सभी लोगों के लिए और भी अधिक फायदा देने वाला होगा दोस्तों आप सभी लोग अभी मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद